Rajasthan में चर्चा का विषय बने 26 साल के युवा उम्मीदवार रविंद्र भाटी की मुश्किलें बढ़ने वाली है। बाड़मेर लोकसभा सीट से निर्दलीय चुनावी मैदान में उतरे शिव विधायक रविंद्र सिंह भाटी ने बीते दिनों बड़ी नामांकन रैली का आयोजन कर भाजपा कांग्रेस की नींदें हराम कर दी थी। भाटी की इस रैली में बड़ी संख्या में लोग पहुंचे थे। इस रैली की तस्वीरें और वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हुए। फिर ऐसी चर्चा होने लगी कि राजनीति के दो पुराने धुरंधरों को 26 साल का युवा बिना किसी पार्टी की मदद से पानी पिलाने को तैयार है। लेकिन इस रैली के बाद रविंद्र भाटी की मुश्किलें अब बढ़ती जा रही हैं। कांग्रेस ने निर्वाचन आयोग से भाटी के खिलाफ शिकायत की है। कांग्रेस के साथ साथ अब भाजपा ने भी चुनाव आयोग से रविंद्र भाटी के खिलाफ आदर्श संहिता के उल्लंघन की शिकायत की है। भाजपा ने बाड़मेर, जैसलमेर, बालोतरा लोकसभा सीट के निर्दलीय प्रत्याशी रविंद्र सिंह भाटी के खिलाफ चुनाव आयोग से जो शिकायत की है वह यह वायरल हो रहे पोस्टर को लेकर है। इस पोस्टर के खिलाफ भारतीय जनता पार्टी के चुनाव प्रबंधन समिति ने आदर्श achar sanhita उल्लंघन और भ्रामक प्रचार कर मतदाताओं का प्रभावित करने का आरोप लगाते हुए आयोग में शिकायत दर्ज करवाई है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और भाजपा के चुनाव चिन्ह कमल के निशान का एक पोस्टर तेजी से सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। इस पोस्ट में प्रधानमंत्री मोदी के फोटो कमल के निशान के साथ मैं हूं, मोदी का परिवार के साथ भाजपा प्रत्याशी कैलाश चौधरी की जगह रविंद्र सिंह भाटी का फोटो लगी है। इस पोस्टर पर लिखा है, माफ करना मोदी जी, हम आपको कैलाश की जगह रविंद्र दे रहे हैं। इस पोस्ट के वायरल होने के बाद भारतीय जनता पार्टी बाड़मेर के जिला अध्यक्ष दिलीप पालीवाल ने भाजपा चुनाव प्रबंधन समिति में शिकायत करवाई थी। इसके बाद भाजपा प्रबंधन समिति के योगेंद्र सिंह तंवर ने मुख्य चुनाव अधिकारी को पत्र लिखकर कार्यवाही करने की मांग की है। दूसरी ओर कांग्रेस ने भी रविंद्र भाटी के खिलाफ चुनाव आयोग से शिकायत की है। यह शिकायत भाटी के बयान को लेकर किया गया है। कांग्रेस ने अपनी शिकायत में कहा, भाटी ने अपनी नामांकन सभा में झूठ बोला था। दरअसल भाटी ने नामांकन सभा में rajasthan कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा को लेकर कहा था कि आपके साथ मंच पर जो व्यक्ति बैठा है उसे एसओजी तलाश रही है। कांग्रेस ने भाटी के इस आरोप को गलत बताया है। रविंद्र सिंह भाटी बाड़मेर जिले की सी विधानसभा सीट से निर्दलीय विधायक हैं। विधानसभा चुनाव से पूर्व रविंद्र सिंह भाटी भाजपा में शामिल हुए थे और टिकट की मांग कर रहे थे, लेकिन टिकट नहीं मिलने के बाद नाराज होकर निर्दलीय चुनाव टिकट नहीं मिलने के बाद पार्टी से बगावत कर निर्दलीय चुनाव लड़ा था, जिसके चलते भाजपा ने उन्हें पार्टी से निष्कासित कर दिया था। lok sabha chunav की घोषणा के बाद रविंद्र सिंह भाटी ने बाड़मेर, जैसलमेर, बालोतरा के देवदर्शन यात्रा निकालकर निर्दलीय चुनाव लड़ने की घोषणा की थी, जिसके बाद भाजपा के प्रदेश में लेकर केंद्रीय नेतृत्व ने उन्हें मनाने की कोशिश की थी, लेकिन सहमति नहीं बन पाई।
इसके बाद रविंद्र सिंह भाटी ने सर्व समाज की मीटिंग बुलाकर निर्दलीय चुनाव लड़ने की घोषणा की थी और बीते गुरुवार को बाड़मेर के आदर्श स्टेडियम में जबरदस्त शक्ति प्रदर्शन करते हुए भारी भीड़ के साथ नामांकन दाखिल किया था। रविंद्र सिंह भाटी के निर्दलीय चुनाव लड़ने के चलते बाड़मेर जैसलमेर बालोतरा लोकसभा सीट में मुकाबला त्रिकोणी हो चला है। भाजपा से कैलाश चौधरी, कांग्रेस से उम्मेदा राम बेनीवाल चुनावी मैदान में है। भाटी की रैली में जुटी भीड़ से दोनों दलों की हालत खराब है। हालांकि ताजा शिकायत मामले में कानून के जानकारों का कहना है कि इन दोनों शिकायत के आधार पर भाटी का नामांकन रद्द नहीं हो सकता है। खैर, इस पर आप सबकी क्या रहे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। तब तक के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहें inkhabar. धन्यवाद।